Good afternoon friends and welcome back to our YouTube channel. तो आज के इस रिएक्शन शो में हम नया रिएक्शन शो शुरू करने वाले हैं, जो जिसमें हम आपको दिखाएँगे 2002 में इंडिया ने जब वेस्ट इंडीज़ का टूर किया था, जिसमें पाँच वनडे और पाँच टेस्ट मैचेस खेले थे। तो सबसे पहले हम रिएक्शन देंगे पाँच टेस्ट मैचेस की श्रृंखला पर, उसके ऊपर एक सीरीज़ बनाएँगे। तो आज के शो में हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि उस सीरीज़ का शेड्यूल और उस सीरीज़ के दोनों टीमों के स्क्वाड्स के बारे में। तो ये श्रृंखला जो है वो खेली गई थी 11 अप्रैल से ये स्टार्ट हुई थी, जिसमें पाँच टेस्ट मैचेस खेले गए थे। ये सीरीज़ हालाँकि वेस्ट इंडीज़ जीत गई थी दो एक से। अभी फ़िलहाल के हाल में जैसे हो रहा है कि इंडिया पहला टेस्ट मैच हारती है और उसके बाद में कम करके सारे मैचेस जीत लेती है। वही काम उस वक्त वेस्ट इंडीज़ ने किया था इंडिया के साथ में। जी, क्योंकि पहला टेस्ट मैच जो था वो ड्रॉ हो गया था, दूसरा टेस्ट मैच इंडिया ने सैंतीस रनों से जीत लिया था, फिर तीसरा टेस्ट मैच वेस्ट इंडीज़ ने दस विकेटों से जीत लिया था, चौथा टेस्ट मैच ड्रॉ हो गया था और पांचवा टेस्ट मैच वेस्ट इंडीज़ ने 155 रनों से जीत लिया था। तो ये रहा था <clears throat> टेस्ट क्रिकेट का पूरा हाल। तो आइए अब आपको बता दें कौन से टेस्ट मैच किस दिन और कहाँ खेले गए थे। तो पहला टेस्ट मैच जो था इस सीरीज़ का वो था 11 अप्रैल 2002 को, ये बॉर्डा जॉर्ज टाउन गयाना स्टेडियम में खेला गया था। दूसरा टेस्ट मैच जो था वो 19 सॉरी 19 अप्रैल 2002 से खेला गया था और ये Queen's Park Oval Port of Spain Trinidad से में खेला गया था। तीसरा टेस्ट मैच 2 मई 2002 को खेला गया था केंजिंगटन ओवल ब्रिजटाउन में और ये मुकाबला खेला गया था ब्रिजटाउन बारबाडोस में, ये मुकाबला खेला गया था। चौथा टेस्ट मैच जो है ये 10 मई 2002 को Antigua recreation ground Saint John's Antigua में खेला गया था। और पांचवा टेस्ट मैच जो है इस सीरीज़ का ये खेला गया था 18 मई 2002 को Sabina Park Kingston Jamaica stadium में। ये सीरीज़ बहुत ही बेहतरीन सीरीज़ थी दोनों ही देशों के जनता के लिए, क्योंकि इस सीरीज़ में बहुत ही बेहतरीन क्रिकेट देखने को मिली थी दोनों ही जनता, देश की जनता को, जिसमें आप देखेंगे कि सचिन का सेंचुरी, सचिन ने रिकॉर्ड सुनील गावस्कर के रिकॉर्ड की की बराबरी की थी सेंचुरी के बाद। फिर देखेंगे कि अब अनिल कुंबले जबड़ा टूटने के बावजूद मैदान पर दिलेरी से उतरे थे और ब्रायन लारा का विकेट लेकर दिया था टीम इंडिया को। हालाँकि वो टेस्ट में ड्रॉ रहा था, लेकिन उन्होंने जो दिलेरी दिखाई बहुत ही उम्दा थी वो बात। तो आइए अब देखते हैं इन इस श्रृंखला में दोनों टीमों के स्क्वाड्स के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे टीम इंडिया के स्क्वाड में। तो टीम इंडिया के स्क्वाड में है सौरव गांगुली कप्तान, नंबर दो पे है राहुल द्रविड़ वाइस कप्तान, फिर वीवीएस लक्ष्मण, सचिन तेंदुलकर, वसीम जाफ़र, अजय रात्रा, शिव सुंदर दास, जहीर खान, संजय बांगर, हरभजन सिंह, जवागल श्रीनाथ, अनिल कुंबले, आशीष नेहरा, दीपदास गुप्ता और सरनदीप सिंह। ये खिलाड़ी टीम इंडिया की ओर से खेले थे इस टेस्ट श्रृंखला में।
हालाँकि ये टेस्ट श्रृंखला बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट श्रृंखला रही थी दोनों ही टीमों के लिए, क्योंकि इसमें एक मैच ऐसा भी था जो कि तीसरा टेस्ट सॉरी चौथा टेस्ट मैच था इस सीरीज़ का, जिसमें सौरव गांगुली ने पूरे 11 के 11 खिलाड़ियों से गेंदबाजी करवाई थी। तो जी, <clears throat> क्योंकि उसमें वेस्ट इंडीज़ के खिलाड़ी आउट ही नहीं हो रहे थे और पूरे 11 के 11 खिलाड़ियों से गेंदबाजी की थी। इसके बारे में भी हम आपको आगे बताएँगे, जैसे ही उस मैच के रिएक्शन पे हम आ जाएँगे। तो आइए अब देखते हैं वेस्ट इंडीज़ का स्क्वाड। तो वेस्ट इंडीज़ के स्क्वाड में है कार्ल हुपर, उनके कप्तान शिव नारायण चंद्रपॉल वाइस कप्तान, Wavell Hinds, Ridley Jacobs wicket keeper, Ramnaresh Sarwan, Chris Gayle, Brian Lara, Stuart Williams, Pedro Collins, Mervyn Dillon, Marlon Black, Adam Sanford, Cameron Cuffy, Junior Murray और महेंद्र नागामुटू। ये खिलाड़ी वेस्ट इंडीज़ की टीम की ओर से खेले थे उस सीरीज़ में। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त सीरीज़ रही थी। तो आगे चलकर हम आपको बताएँगे कि इसमें किस किस मैच में किस किस तरीके से बैटिंग और बॉलिंग हुई थी और क्या क्या हुआ था, ये जानना बहुत ही रोचक होगा। तो हमारे साथ जुड़े रहिए आगे की रोचक जानकारी के लिए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you, good bye and take care.